भारत और पाकिस्तान का ये हाई वोटेज मैच जो है वो चंदी मिंटो बाज चिरू होने वाला है सबकी निगाहे इस मैच पर टिकी हुए है कि किसे से परफॉर्मेस जो है इस पर खिलाडी करेंगी और लगातार अपडेट जो है माको दे रहें तो अब्दुल क्या कुछ मै पाकिस्तान की प्लेंग 11 है उसमें एक है रिप्लेस्मेंट एक चेंज हुआ है तो क्या नजर आ रहा है कि अगर पहले गेंदबाजी करने उतर रही है पाकिस्तान की टीम तो अब भारतिये टीम को जो हम लोग डिसकुशन करते भी रहे हैं ओपनिंग पेर इसको थोड़ा तो लंबा खेलना होगा बिल्कुल इल्कुल सही कह रहा है आप एक कमी हमारी यही रही है जो हमारा टॉप वाड़ा रहा है उसके लिए परिशानी आ रही है कि हमारे ओपनर से बड़ी पारी नहीं किल रहे है और राहूल बहुत जल्दी विकेट हो रहे हैं किसी ने किसी टेक्निकल काराल से पिछले उस मैचो से आप देखे तो वह सही बाती है कि आउट ओफ फॉम लग रहे हैं और इस तरह से आउट हो रहे हैं वो तो उनके कॉंफिदेंस में कमी भी आ सकती है लेकिन आज उन्हें राइस तूदा करना है इस मौके पे उन्हें अपनी पर्फॉर्मेंस को उपर लेके आना सवाल है उनके अपने अपने सर्वाइवल के लिए भी बहुत बॉर्टन है कि इतने बॉर्टन में मैश में आप रन बनाए जी टॉप और को टिक्के खेलना होगा ताकि एक बड़ा स्कॉर एक बड़ा टार्गेट जो है वो पाकिस्तान को दिया जा सके अगर यह दोनों डोन करते हैं अगर अगर शुरू के साथ-ाट ओवर अगर हमारा ओपनिंग स्टार्ट हमें साथ-ाट ओवर तक मिल जाता है तो ताट-ाट ओवर का मतलब यह है कि हमारे पास सत्तर रन लगने एक अगर यह दोनों साथ-ाट ओवर खेलते हैं तो सत्तर रन इसी लिए लगते हैं और बात के जो 12-13 ओवर बस्ते हैं अगर हमारा विगट बचा हुआ है तो हम उसमें इसी लिए 120 रन इसी लिए लिए गेंदबाजी की वो कैसी है आपके हिसाब से दूसरा पॉइंट है कप्तानी के लिहासे हमने पिछले मुकाबले में भारत के साथ जो मुकाबला हुआ पाकिस्तान का तो बाबर की मुझे ऐसा लगा कि थोड़ा सा डिसीजन उनके गलत हुए और उन गलत डिसीजन की वज़ से रोहित और बाबर को कंपेर किया जाए तो बंदुरुदीन सर देखें मैं रोहित को जादा बड़ा अच्छा कप्तान मानता हूं उसके बादम के अलावा क्योंकि आधम अभी नया है जैसे जैसे करता रहेगा कप्तानी लेकिन जो आप कह रहे हैं कि उनकी कमीये नहीं व मेडिया बेतर से जड़ेजा को आउट करवाया जाए तब ही हम लेटाम को अपने लगाएंगे लेकिन जैसे सिच्वेजन थी मैंने बताया जड़ेजा ने बहुत अच्छा बैटिंग की और कुछी के वएसे जो मैच हम जीते जड़ेजा की वएसे जीते